Subscribe कीजिए technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Tech Talks के गुरफिश एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech News. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम करते हैं शुरुआत सबसे पहले पुराने पोल को लेकर। हमें सवाल ये था कि आपके हिसाब से यार क्या स्मार्टफोन ब्रांड्स को जो करंट लॉन्चेज हैं वो करते रहना चाहिए या फिर कर देना चाहिए डिले। तो आप में से बोला इक्यासी परसेंट ने कि यार मतलब एक महीने डिले कर दे तो ज़्यादा बढ़िया होगा, लेकिन बाकी बोलते हैं भाई अभी का अभी करो लॉन्च, बिल्कुल सही टाइम है यही स्मार्टफोन्स को लॉन्च करने का। वैसे मेरे को लगता है कि यार डिले कर देना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों जैसे मैं आज का सवाल आपके लिए ये है कि अगर आपसे बात करता हूँ मोबाइल फ़ोन के डिज़ाइन की दोस्तों, अगर बोलो तो बैक पैनल की, तो आप ज़्यादा प्रेफर किसको करेंगे? पीछे क्या आपको ग्लास चाहिए या आपको प्लास्टिक चाहिए या आपको चाहिए मेटल? मुझे बताना जरूर दोस्तों क्या है आपके मन की पसंद ऊपर दिए गए पोल में, नीचे कमेंट्स में। और हमेशा हर बार की तरह ऐसे ही वीडियोस को अपना प्यार देते रहिए और जोर लगा लगा के दबाते रहिए लाइक बटन को। दोस्तों बात करते हैं पहले वीडियो को लेके, निकल के आता है यहाँ पे Instagram के स्टे होम वाले स्टिकर को लेके। भाई मैं हूँ फिलहाल अभी अपने घर में और घर से बाहर निकल नहीं रहा हूँ दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप भी अपने घर में ही होंगे। तो आप अगर ऐसे में कोई स्टोरी वगैरह पोस्ट करते हैं तो आप यूज कर सकते हैं स्टे होम वाला स्टिकर। ये मतलब सोशल मीडिया का एक थोड़ा सा और एक्स्ट्रा मतलब बोलूंगा तो एड ऑन है कि लोगों को शायद इससे और प्रेरणा मिले कि भाई हम अपने अपने घरों में टिक के बैठे हैं तो शायद ज़्यादा बढ़िया होगा। बात दोस्तों करते हैं यहाँ पे अगले वीडियो को लेकर, निकल के आता है Samsung Galaxy A thirty one को लेके। ये दोस्तों ऑफिशियली सामने आ चुका है सैमसंग की तरफ से। इसमें है एक अड़तालीस मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा, बीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, साथ में दोस्तों एक सुपर एमोलेड स्क्रीन, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और सैमसंग पे वगैरह का Support. जो प्रोसेसर है वो दोस्तों अभी लगता है कि एक्सिनोस का होगा नाइन सिक्स वन वन। हालांकि इसकी कीमत को लेके कोई भी फिलहाल अपडेट नहीं आया है। देखते हैं कि ये फोन जो है वो कब और किस कीमत पे India में सैमसंग लॉन्च करता है। अगला अपडेट दोस्तों निकल के आता है वन प्लस पे को लेके। दोस्तों यहाँ पे ये वन प्लस पे जो है वो चाइना में शुरू हो चुका है वन प्लस सेवेंटी फोन के साथ में। मतलब डिजिटल पेमेंट्स तो यार हमेशा से एक एक्स्ट्रा एडवांटेज लेके आते हैं, जहां पे आपको किसी को नोट देने नहीं है, सामने से नोट लेने नहीं है, टैप करो और आपका पेमेंट जो है वो हो जाएगा पूरा। तो यहाँ पे वन प्लस पे चाइना में शुरू हो चुका है, देखते हैं कि आखिर India में ये कब तक आता है। अगला अपडेट निकल के आता है यहाँ पे Redmi Note nine Pro Max को लेके। यहाँ पे दोस्तों इसकी जो फर्स्ट सेल थी India में वो शुरू होने वाली थी पच्चीस तारीख से, लेकिन क्योंकि दोस्तों देश भर में लॉकडाउन है तो ऐसे में Xiaomi ने बोला है कि जो सेल है उसको पोस्टपोन किया गया है। आगे कौन सी क्या डेट है फिलहाल कोई आइडिया नहीं है। तो अगर आप Redmi Note nine Pro Max लेने का मूड बना रहे थे तो फिलहाल खैर आपकी प्रायोरिटी कुछ और होनी चाहिए, और जब फोन बाद में अवेलेबल होगा तब इसको आराम से खरीद भी लेना। अगला अपडेट दोस्तों निकल के आता है यहाँ पे Twitter को लेके, और ऐसे में Twitter बोलता है कि भैया जो कोविड नाइनटीन को लेके हार्मफुल ट्वीट है, मतलब हम हर एक ट्वीट पे एक्शन नहीं ले सकते हैं। मतलब Twitter ने पता नहीं ऐसा क्यों बोला, because बहुत दोस्तों ट्वीट्स ऐसे हैं जहां पे आ, मतलब आपको जो कंटेंट मिल रहा है वो फेक है या फिर वो इतना पॉजिटिव नहीं है या फिर वो लोगों को मिसगाइड करता है, तो ऐसे में ट्विटर को एक्शन लेना चाहिए। लेकिन ट्विटर खुद बोलता है कि भैया जितने भी हार्मफुल ट्वीट्स हैं हम हर एक पे एक्शन नहीं ले सकते। तो यहाँ पर दोस्तों जिम्मेदारी हमारी है कि हम बेसिकली जो भी इंफॉर्मेशन कंज्यूम करते हैं इंटरनेट पे वो बिल्कुल सही हो और सच्ची हो। अगला अपडेट निकल के आता है यहाँ पे OnePlus eight Pro को लेके। भैया ऐसे में लाइव इमेजेस निकल के आ गई हैं इसी फोन की पीछे से और आगे से, जहां पे दोस्तों देखने को मिलता है सामने की तरफ एक पंच होल डिजाइन, फोन में कोने की तरफ हमने जो रेंडर्स देखे थे बिल्कुल उससे मैच कर रहा है फोन का डिजाइन। अभी ऐसे में देखते हैं एग्जैक्टली कि ये जो फोन है ये भी कब और किस कीमत पे लॉन्च होता है। अगला अपडेट निकल के आता है यहाँ पे Huawei Mate ten S folding phone को लेके। यहाँ पे दोस्तों Huawei India ने एक ट्वीट किया था जहां पे इस फोन के कैमरास को हाईलाइट किया गया था, हालांकि वो ट्वीट बाद में डिलीट कर दिया गया। तो मतलब कहीं ये कोई टीजर तो नहीं था कि India में शायद ये फोल्डिंग फोन लॉन्च हो सकता है। खैर मेरे पास में आ चुका है और India की जो पहली अनबॉक्सिंग है, कोशिश करता रहता हूं आपके लिए ऐसे एक्सक्लूसिव कंटेंट लेके आने की, तो वो आप जल्दी एंजॉय कर पाएंगे आपके अपने चैनल technical guruji पे। अगला अपडेट दोस्तों निकल के आता है यहाँ पे Realme की तरफ से। तो ऐसे में दोस्तों Realme जो Narzo स्मार्टफोन भी लॉन्च करने वाला है छब्बीस तारीख को, वो जो है वो दोस्तों सेल पे थोड़ा सा रुक के जाएंगे। Realme ने ऑफिशियल अपडेट दिया है कि जो सेल है उसको पोस्टपोन किया जाएगा Narzo series को लेके, because again दोस्तों सिचुएशन है वो है बिल्कुल लॉकडाउन वाली पूरे देश भर में, जो कि जरूरी भी है हम सभी की सेफ्टी के लिए। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे इसकी सेल को भी थोड़ा सा डिले किया गया है। अगला अपडेट निकल के आता है माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से। भैया ऐसे में एक नई वल्नरेबिलिटी आ गई है विंडोज को लेके, जहां पे हैकर्स जो हैं वो रिमोटली किसी पीसी में मैलवेयर को रन कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट बोलता है, हालांकि इसका फिक्स जो है उसके ऊपर वो काम कर रहे हैं, लेकिन लोगों को पहले कुछ हिदायत दी है कि भैया कैसे आप बचे रह सकते हैं। तो अगर आप विंडोज़ कंप्यूटर या लैपटॉप यूज़ करते हैं तो थोड़ा सा सतर्क सावधान रहिए, कहीं ऐसा ना हो कि आपका कंप्यूटर जो है उसमें कोई मैलवेयर आ जाए और दूर से ही हैकर उसको पूरा कंट्रोल कर रहा हो। अगला अपडेट निकल के आता है Redmi के स्मार्ट टीवी मैक्स को लेकर। यहाँ पे दोस्तों उसको लॉन्च कर दिया गया है। अट्ठानवे इंचेस का टीवी है, हालांकि ये फोर के टीवी है, एट के नहीं है। और जो कीमत है दोस्तों वो है करीब nineteen thousand triple nine yuan, बोले तो करीब दो लाख पंद्रह हजार रुपए के आसपास। अभी ऐसे में ये जो स्मार्ट टीवी है अट्ठानवे इंचेस का, ये India में लॉन्च होता है या नहीं, वो आखिर देखने वाली बात है। अगला अपडेट निकल के आता है व्हाट्सएप के दोस्तों वो फेक मैसेजिंग वाली टेस्टिंग को लेके। मैंने कल आपको बताया था कि ऐसा फीचर आने वाला है और यहाँ पे दोस्तों ये बीटा में अभी इसको नोटिस किया गया है, जहां पे अगर आपको कोई मैसेज आता है जहां पे फॉरवर्डेड लिखा हुआ है तो आप उसको दोस्तों सीधा गूगल पे सर्च करके वेरीफाई कर सकते हैं कि ये सही है या नहीं। तो मतलब ये भी एक अच्छी बात है, because आज की डेट में क्या क्या भैया हमको मिल रही है इन्फॉर्मेशन कोरोना के नाम पे दोस्तों, बहुत सारी जो फेक इन्फॉर्मेशन है एटलीस्ट लोग उसको तो वेरीफाई कर ही पाएंगे। अगला अपडेट निकलता है ऐसे में Samsung Galaxy M fifty one को लेके। यहाँ पर दोस्तों ये एक रेंडर निकल के आया है सामने, जो बताता है भैया उसमें होने वाला है होल पंच वाला डिजाइन, साथ में है triple rear camera setup. Triple शायद नहीं होगा यार, एम थर्टी वन में हो चुका है अभी हमारे पास में क्वाड, तो fifty one तो शायद और ज़्यादा एडवांस्ड ही होगा, हो सकता है ये एम फोर्टी वन भी हो सकता है। देखते हैं एग्जैक्टली कि सैमसंग गैलेक्सी एम सीरीज़ का जो अगला स्मार्टफोन है वो आखिर कब लॉन्च होता है। अगला अपडेट दोस्तों निकलता है यहाँ पे Redmi K thirty Pro और K thirty Pro Zoom को लेके। ये दोस्तों जो फ्लैगशिप फोन है स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव और फाइव जी के साथ में सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के क्वाड रियर कैमरा के साथ में, उसको चाइना में लॉन्च कर दिया गया है Redmi की तरफ से। मैं इसको लेकर खैर वीडियो बना ही चुका हूँ। India में ये जल्दी से जा सकता है भैया पोको के नाम से, जहाँ पे शुरुआती कीमत करीब बत्तीस तैंतीस हज़ार रुपये की अगर आप करते हैं कन्वर्ट चाइना की करेंसी के हिसाब से। India में देखते हैं ये फ़ोन कब और किस कीमत पे लॉन्च करता है Redmi, और नाम क्या होता है, Redmi K thirty Pro या Poco F two। अगला अपडेट उसको निकल के आता है यहाँ पे ये कि भैया सारे अपडेट्स हो गए यहाँ ख़त्म। इतना ही था फिलहाल इस वीडियो में। आप दोस्तों सभी अपने घर पे रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रखिए, अपना और अपनों का पूरा ख्याल रखिए, मतलब अपनी जिम्मेदारी को समझिए। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी मतलब अच्छे जो है वो चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कोरोना से बेहतर तरीके से निपट पाएंगे। तो दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपको धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।